जो है मसी की दोस्तों, आज की सुरगी मन्ना का भाख हमने लिया है इब्रानियों की पुस्तक, उसका चौथा अध्याय और उसका सोलवा वचन वचन कहता है अता हम साहस के साथ अनुगरे के सिंगहासन के निकटाएं कि हम परदया हो और अनुगरे पाएं कि आवश्यक्ता के समय हमारी साहता हो धन्यवाद विता परमिश्यर तेरे पवित्य समर्थी वचन में अद्पुत्षिवा है तुमान है तुमही महराधर के योग है दोस्तों ये अनुरे का सिंखासन क्या है इश्वमसी का बलिदान उसकी वज़ा से हमने पापों से मुक्ति पाई हमने श्रापों से मुक्ति पाई और हम आजात हो गए अंदकार से निकल कर हम जोती में आए हम नहीं स्रिष्ठी बन गए पुरानी बाते हमारी चली गई और नहीं बाते हम नहीं बन गए पूरी तरीके से कैसे बनाया परमेश्वर नहीं अपने अनुगरह के द्वारा और जब अनुगरह के द्वारा हम नहीं बने जब हमारी श्राप हम से निकल गए जब हमारे पाप हम से निकल गए तो हम परमेश्वर के योग के बन गए इसलिए हमारे पास परमेश्र के सारे प्रतिग्या है हमारे पास परमेश्र के सारे आशीश है जो परमेश्र के मुख से आशीश निकले है इबराहिम के लिए उसके वंशेश हमें और हमारे पास सब कुछ है इसलिए जब इतना सब कुछ परमेश्र ने हमें दिया है वो सारी चीजें हमारे अंदर क्या पैदा करता है साहस उस्जा हिम्मत कि हम अब एक नई शिष्टी में हैं हम एक अनंतकाल के जीवन में जी रहें वो साहस तो बाइबल कहती है बच्छन कहता है कि उस साहस के साथ हम अनुग्रे के सिंगासन के सामने आए उस साहस के साथ हम परमेशर के सामने आए परमेशर से रिष्टा और गहरा करें हम जब साहस अपने अंदर पाते है क्योंकि परमेशर ने जो आप पर अनुग्रा किया है आप पर जो क्रिपा किया है वो ये है कि आनंद हमारा है, प्रेम हमारा है, उजियाला हमारा है, सुख हमारा है, शांती हमारी है, और हमें परमेश्वर ने विरासत में दी है, इसलिए ये शांती, ये प्रेम, ये आनंद हमसे कोई छीन नहीं सकता है, इसलिए हमारा साहस दुखना हो जाता है जब हम परमे कि हम पर दया हो, कब दया होगी जब हम अनुरे के सिंग हसन के सामने ख़ले होंगे उस सहस के साथ, उस विश्वास के साथ, उस प्यार के साथ तब परमेशर की दया अपरम पार होगी वो महान है, उसकी दया सदा की है उसकी दया सदा की है हमारे जीवन के लिए तब उसकी दया हम परोगी और क्या अनुग्रह होगा उस समय क्या अनुग्रह होगा हम कभी कभी मिशलित हो जाते हैं कि हमारे जीवन में ये कमी आ गई है हम कभी कभी मिशलित हो जाते हैं कि हमारी सेविकाई कैसे चलेगी हमारी सेविकाई में काम कैसे होगा कैसे पैसे आएंगे सब कुछ होगा लेकिन मैं मानता हूँ मैं विश्वास करता हूँ जब सहास के साथ आप अनुरे के सिंगासन के सामने आते हैं तो परमेश्वर आवशक्ता के समय हमारी साहिता करता है जिस दिन जिस पर आपकी साहता होगी जिस दिन जिस पर आपकी आवशक्ता होगी किसी भी चीज़ ही आपकी सेविकाई के लिए दोस्तों याद रखिए आपको अपने जीवन को परमेशर के अनुखरे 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 के शक्ता पूरी करेगा आप समझ भी नहीं पाएंगे कि ये पैसा कहां से आया आप समझ भी नहीं पाएंगे ये किर्पा कहां से आई किस भेंग के मन में परमेशर ने दया डाली किस भाई के मन में परमेशर ने दया डाली और परमेशर का राज़ बड़ा आपका कलीसिया बड हमें अपना प्रेम नहीं छोड़ना है, हमें परमेशर के वजन को नहीं छोड़ना है, हम परमेशर के वजन के अनुसार ही काम कर रहे हैं, क्योंकि ये काम मेरा नहीं है, ये काम परमेशर का है, मैं एक चुना हुआ बच्चा हूँ, मैं चुना हुआ दास हूँ, आप चुने ह हुए दास हैं, हम जो ये काम कर रहे हैं, ये परमेशर के लिए काम कर रहे हैं, परमेशर की इच्छा के अनुसार कर रहे हैं, हमारा कलीसिया परमेशर की इच्छा के अनुसार काम कर रहा है, अगर कोई हमें दे रहा है, तो परमेशर की इच्छा के अनुसार दे रहा है, हाले हासन के सामने बने रहें और मैं विश्वास करता हूँ कि उसका आनुगर है उसकी दया हम पर हमेशा बनी रहेगी आई हम प्रात्रा करते हैं पिता परमेशर तेरे पविद समर्थी नाम में अद्बु शिफा है हम तेरे धन्यवाद करते हैं कि तुने पर्मेशर हमें चुना इस काबिल समझा कि हम तेरी सुती तेरी आरात ना कर सके और तेरी नाम को उच्छा उठाएं धन्यवाद यूही हम तेरी सेवा करते हैं अपनी धाल हमारे सामने रख पर्मेशर अपने पंको के तले हमें छपा कर इस्चों मसिया के पबद सौनती नाम से सुनने वाले हर भाई बेन के लिए सुकारशीश और चंगाई मांगता हूँ